हेलो गाईज, वेलकम तो मैं चैनल, एक कोस्चन ले रहे हैं, find the smallest number that must be subtracted from 4696 to make it divisible by 13, means हमें वो smallest number को प्राप्त करना है, जिसे 4696 में subtract करने के बाद 13 से पूरी तरह से divide हो जाएगा, सच्छे कवले 13 से 4696 को divide करके देखेंगे, 13 से 46 को divide करेंगे, 3 times लगेगा, 39 हो जागा, माइनस करेंगे, यह 16 हो गया, 16 में 9 माइनस करेंगे, 7 हो गया, 3 हो जागा, 9 यहां उतर जागा, 13 से 79 को divide करेंगे, 13 6 जा, 78 होगा, 5 से माइनस करेंगे, 1 उतरेगा, 77 कट जागा, 6 यहां जागा, 13 से 16 को divide करेंगे, 1 time लगेगा, माइनस करेंगे, 3 होगा, 1 1 कट जागा, अब 3 reminder बच जाता है, अब यही वो smallest number है, जिसे 4696 में माइनस करने के बाद, 13 से 4 उतर से divide होजाएगा, सबसे पहले हम माइनस करते हैं, 6 में 3 माइनस करेंगे, 3 हो जाएगा, 9 का 9 हो जाएगा, 6 का 6 हो जाएगा, 4 का 4 हो जाएगा, इस तरह से हमने 3 माइनस कर दिया, माइनस करने के बाद 4,693 हो गया, अब इसे हम 13 से डिवाइड करके चेक करेंगे कि ये नंबर पूरी तरसे डिवाइड होता है या नहीं 13 से सबसे पहले 13 से 46 को डिवाइड करेंगा 3 टाइम्स लगेगा माइनस करेंगा 16 में 9 माइनस करेंगा 7 हो जागा 33 कट जागा 9 यहां उतर जागा 13 से 79 को डिवाइड करेंगा 13 6 जा 78 हो जागा 9 में 8 माइनस करेंगा 1 होगा 7 7 कट जागा फिरी उतर जागा 13 से 13 वन टाइम में डिवाइड हो जागा इस तरह से यह पूरी तरह से कट जाता है कुछ भी रिमाइंडर नहीं बचता है इससे असपस्ट होता है कि 13 से 4,693 पूरीतर से डिभाइड हो जाता है और वो smallest number जिसे हम प्रात करना चाहते थे जो जिस number को हमें 4,696 में माइनस करना था smallest number को वो smallest number 3 है गाइज उमीद है ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो ताप इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंक्स पर वाचिंग